प्रेदितों के कामों का वर्णन 27 अध्याय जब यह ठहराया गया कि हम जहाच पर इतालिय को जाएं, तो उन्होंने पॉलूस और कितने और बंधों को भी यूलियूस नाम अगुस्तुस की पल्तन के एक सुबेदार के हाथ सौप दिया, और अद्रमुत्यूम के एक जहाच पर, जो आस्या के किनारे की जगहों में जाने पर था, चढ़कर हमने उसे खोल दिया, और अरिस्तर्खुस नाम थिसलूनी के का एक मकीदूनी हमारे साथ था, दूसरे दिन हमने सैदा में लंगर डाला, और यूलियूस ने पॉलूस पर कृपा करके उसे मित्रों के यहां जाने दिया, कि उसका सत्कार किया जाए, वहां से जहाच खोल कर हवा विरुध होने के कारण हम कुपरुस की आड़ में होकर चले, और किल्किया और पंपुलिय के निकट के समुदर में होकर लूसिया के मूरा में उत्रे, वहां सुबेदार को सिकंदरिया का एक जहाच इतालिया जाता हुआ मिला, और उसने हमें उस पर चढ़ा दिया, और जब हम बहुत दिनों तक धीरे धीरे चलकर कठिंता से कनिदुस के सामने पहुँचे, तो इस इसलिए कि हवा हमें आगे बढ़ने न देती थी, सल्मोने के सामने से होकर क्रेते की आड में चले, और उसके किनारे किनारे कठिंता से चलकर शुभ लंगर बारी नाम एक जगह पहुँचे, जहां से लस्या नगर निकट था। जब बहुत दिन बीट गए और जल यात्रा में जोखिम इसलिए होती थी कि उपवास के दिन अब बीट चुके थे, तो पॉलुस ने उन्हें यह कहकर समझाया कि हे सज्जनों, मुझे ऐसा जान पड़ता है कि इस यात्रा में विपत्ती और बहुत हानी ना किवल माल और ज पॉलुस की बातों से मांजी और जहाच के स्वामी की बढ़कर मानी, और वह बंदर स्थान जाड़ा काटने के लिए अच्छा ना था, इसलिए बहुतों का विचार हुआ कि वहां से जहाच खोल कर यदि किसी रीती से हो सके, तो फीनिक्स में पहुँचकर जाड़ा काटे यह तो क्रेते का एक बंदर स्थान है, जो दखिन पच्छिम और उत्तर पच्छिम की ओर खुलता है, जब कुछ-कुछ दखिनी हवा बहने लगी, तो यह समझ कर कि हमारा मतलब पूरा हो गया, लंगर उठाया और किनारा धरे हुए क्रेते के पास से जाने लगे, परंतु थोड़ी देर में वहां से एक बड़ी आंधी उठी, जो यूर कुलीन कहलाती है, जब यह जहाच पर लगी, तब वे हवा के सामने ठैर ना सका, सो हमने उसे बहने दिया, और इसी तरह बहते हुए चले गए, तब कौदा नाम एक छोटे से टापू की आड में बहते बहते, हम कठिंता से डोंगी को वश में कर सके, मलाहों ने उसे उठा कर अने कुपाई करके जहाच को नीचे से बांधा, और सुर्तिस के चोर बालू पर टिक जाने के भैसे, पाल और सामन उतार कर बहते हुए चले गए, और जब हमने आंधी से बहुत हिच कोले और धके खाए, त तीसरे दिन उन्होंने अपने हाथों से जहाच का सामन फेंक दिया, और जब बहुत दिनों तक न सूर्य न तारे दिखाए दिये, और बड़ी आंधी चल रही थी, तो अंत में हमारे बचने की सारी आशा जाती रही, जब वे बहुत उपवास कर चुके, तो पालूस ने उ तुम मेरी बात मानकर क्रेते से ना जहाच खोलते और ना यह विपत और हानी उठाते, परंतु अब मैं तुम्हें समझाता हूँ, कि धालस बांधो, क्योंकि तुम में से किसी के प्राण की हानी न होगी केवल जहाच की, क्योंकि परमेश्वर जिसका मैं हूँ और जिसकी स जिवा करता हूँ, उसके स्वर्गदूत ने आज रात मेरे पास आकर कहा, हे पॉलूस मत डर, तुझे कैसर के सामने खड़ा होना अवश्य है, और देख, परमेश्वर ने सब को जो तेरे साथ यात्रा करते हैं, तुझे दिया है, इसलिए हे सज्जनों धालस बांधो, क्य क्योंकि मैं परमेश्वर की प्रतीती करता हूँ, कि जैसा मुझ से कहा गया है, वैसा ही होगा, परन्तु हमें किसी तापू पर जाटिकना होगा, जब चौदव ही रात हुई, और हम अद्रिया समुद्र में टकराते फिरते थे, तो आधी रात के निकट मलाहों ने अटकल स जाना कि हम किसी देश के निकट पहुँच रहे हैं, और थाह लेकर उन्होंने बीस पुरसा गहरा पाया, और थोड़ा आगे बढ़कर फिर था ली, तो पंद्रह पुरसा पाया, तब पत्रीली जगाहों पर पढ़ने के डर से, उन्होंने जहाच की पिछाडी चार लंगर जाले और भोर का होना मनाते रहे, परंतु जब मलाह जहाच पर से भागना चाहते थे और गलही से लंगर डालने के बहाने डोंगी समुद्र में उतार दी, तो पौलुस ने सूबेदार और सिपाईयों से कहा, यदि ये जहाच पर न रहें, तो तुम नहीं बच सकते, तब सिपाईयों ने रसे काट कर डोंगी गिरा दी, जब भोर होने पर था, तो पौलुस ने यह कह के सब को भोजन करने को समझाया, कि आज चौदह दिन हुए, कि तुम आस देखते देखते भूके रहे, और कुछ भोजन न किया, इसलिए तुम्हें समझाता हूँ, कि कुछ ख मेश्वर का धन्यवाद किया, और तोड कर खाने लगा, तब वे सब भी धालस बांध कर भोजन करने लगे, हम सब मिलकर जहाज पर दो सो चिहत्तर जन थे, जब वे भोजन करके तुरुप्थ हुए, तो गेहु को समुद्र में फेक कर जहाज हलका करने लगे, जब बिहान ह तो उन्होंने उस देश को नहीं पहचाना, परंतु एक खाली देखी, जिसका चौरस किनारा था, और विचार किया, कि यदी हो सके तो इसी पर जहाज को टिकाएं, तब उन्होंने लंगरों को खोल कर समुद्र में छोड़ दिया, और उसी समय पत्वारों के बंधन खोल द निकाया, और गल ही तो धक्का खाकर गल गई और टल न सकी, परंतु पिछाडी लहरों के बल से तूटने लगी, तब सिपाहियों का यह विचार हुआ, कि बंधों को मार डालें, ऐसा नहो कि कोई पैर के निकल भागे, परंतु सुबेदार ने पॉलुस को बचाने की पर और कोई जहाच की और वस्तों के सहारे निकल जाए, और इस रीती से सब कोई भूमी पर बच निकले.